तूजी मामले में एक नया खुलाते के बारे में है आप लोग सब जानते हैं कि फूजी मामले में शाहिद बन्वा को चार्चीट किया गया था और शाहिद बन्वा के साथ राजा, कनी मोडी और एक शरद रेटी इनको भी चार्चीट किया गया और TBI की चार्चीट में ये लिखा था कि शाहिद बन्वा जिसको Swan Telecom, जो Swan Telecom का Director था, Swan Telecom वैसे originally Reliance Company ने बनाई थी जिसके वज़े से Reliance के भी कुछ procedures को चार्चीट किया गया और Reliance Company को एक पहले ही license मिल चुका था और वो लोग eligible नहीं थे दूसरे license के लिए लेकिन फिर भी एक फ़र्जी company बनाई गई Swann Telecom और उसके नाम से एक दूसरे set of license राजा ने Swann Telecom को दिये वो 214 करोड रुपए ट्रांसफर किये जब यह सब बातें निकल कराई और TBI ने पूछताच शुरू करी और राजा को अरेस्ट किया गया उस समय यह एक स्टोरी बनाने की कोशिश करी गई यह जो पैसा 214 करोड आया था यह लोन था और यह लोन वापस किया गया उसके बात और इंटरेस्ट के साथ वापस किया गया यह जो आज हम लोग फुलासा कर रहे हैं जिसमें की चार फोन की बात्ची एक बड़े सीनियर पुलीस ओफिसर थे आईपियस के जाफर साथ जो की स्टेट इंटिलिजन्स ब्यूरो के हेड थे और करोणा निभी फैमिली से बहुत प्लोस थे उनके बीच में और एक कॉंवर्सेशन होता है उनके और शरत रिटी जो की इसके मैनेजिंग डिरेक्टर थे कलिगना टीवी के जिनको चार्चीट किया गया था दूसरी बातचीत होती है इनके बीच में जाफर साइट और शन्मुगनाथन जो की कर्णा निभी के प्राइवेट सेक्रेटरी पिछले करीब 30 साल से रहे है और कहा जाता है कि कर्णा निभी जो कुछ भी अपनी डीलिंग करते हैं यही के थ्रू करते हैं और दो फारवर्टेशन्स हैं जाफर शायत और कनी मोडी के बीच में और यह था बातचीत उसी प्राइड की है नवंबर 2010 के आखिर से लेकर फरवरी 2011 के बीच में जब यह सारा कवर अप वगरा चल रहा था यानि कि जब राजा कोरेंस किया गया उसके आगे पीचे के परवर्टेशन है